Hello guys, welcome back to another video. ये वीडियो काफ़ी पॉपुलर होगी आने वाले दिनों में और भी, बट अभी जो हमारे चैनल्स पे जितने लोग हैं वो लोग एंजॉय कर रहे हैं इस वीडियो का। जो 2000 की मुनाफा करके देगी वो स्टॉक में लेके आता हूँ। मैक्सिमम चांसेस रहते हैं ऐसा होने का, इसकी कोई गारंटी नहीं है कि ऐसा होगा, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा और उसके बाद स्टॉक पे ट्रेड कीजिएगा। और जो लेबल्स बताए जाते हैं उस लेबल्स को ज़रूर वॉच कीजिएगा। ऐसा ना हो कि सिर्फ स्टॉक का नाम देखा आपने और स्टॉक का नाम देखते ही जैसे ही मार्केट खुले इस पर बाइंग कर लिया और उसके बाद स्टॉक नीचे आ गया। अभी तक मैंने 10, 11, 12 स्टॉक के बारे में डिटेल्स में चर्चा की है। दो स्टॉक में, एक स्टॉक में आपको आ, पैसे गंवाने पड़े होंगे। सबसे पहला स्टॉक था आ, वो ऑक्सीजन बनाने वाली कंपनी, मैं उसका नाम अभी भूल रहा हूँ, लिंडे इंडिया। उस स्टॉक ने निराश किया। और एक स्टॉक था जिसने आ, पैसे बना के नहीं दिए। आठ स्टॉक ऐसे हैं जो रेंडमली चला, सभी स्टॉक ने पैसे बना के दिया। डॉक्टर रेड्डीज़, एल्कल एमीन्स, इसके साथ साथ दीपक नाइट्रेट और बहुत सारी कंपनीज़ में। तो अभी कल मैंने आपको गोकुल दास एक्सपर्ट के बारे में बताया था और उस स्टॉक ने क्या पैसे आपको बना के दिए हैं, आप अगर देखेंगे उनकी डिटेल्स, आ, उनकी जो कल की परफॉर्मेंस, तो आपको आ, समझ में आ जाएगी। ये कल का है, 20% इस पर अपर सर्किट लग गया। सुबह में स्टॉक में उतनी मोमेंटम नहीं थी, आराम से पोजीशन बनाया जा सकता था। एंड ऑफ द डे इस स्टॉक पे अपर सर्किट लगा। आज जो स्टॉक बताऊंगा बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी का share है और स्क्रीन पे आपको नाम नज़र आ रहा। पूरी पूरी वीडियो देख के जाइएगा, अदरवाइज सिर्फ आप कमेंट सेक्शन पे कमेंट ही करते रह जाओगे, पैसे आपको बनते नहीं दिखेंगे। समझने की कोशिश कीजिएगा और उसके बाद आप अपना खुद की एनालिसिस कीजिएगा, तब स्टॉक पे बनिएगा। कमेंट सेक्शन पे सिर्फ कमेंट करने से बिल्कुल नहीं होता कुछ। पंद्रह में से एक कमेंट ऐसा रहता है जो हमें निराश करता है। चौदह कमेंट इतने पॉजिटिव रहते हैं कि मुझे काम करने की इच्छाएं करती हैं, तो मैं एक कमेंट को नेग्लेक्ट कर देता हूं और उन चौदह कमेंट्स को देख के मैं मोटिवेट रहता हूं और आपके साथ फिर से एक बार आया हूं और फिर आगे भी कंटिन्यूज़ रहेंगे। काफ़ी बेहतरीन कंपनी है, इसके बिजनेस मॉडल पे बिल्कुल नहीं जाऊंगा बिकॉज़ ये, ये जो वीडियो है ये सिर्फ और सिर्फ टेक्निकल चीज़ों को दिखाने का है। आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे प्रमोटर्स की होल्डिंग तगड़ी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। हाल ही की लिस्टिंग है, एक अच्छी जानी मानी कंपनी जो अच्छा प्रॉफिट ऑलरेडी लोगों को दे चुका है। मैंने इस पे वीडियो कवर किया था जब ये अपने 52 वीक हाई 1270 को क्रॉस कर रहा था। उसके बाद तो आग लगी, आग लग गई इस स्टॉक पे और लगभग 1900 के आसपास में ये स्टॉक ने अपना हाई बनाया, 1900 को भी पार कर दिया था। अभी स्टॉक बहुत ही ज़बरदस्त लेवल पे है।
स्टॉक को अगर पोजिशनली कोई होल्ड करता है ना तो स्टॉक आपको 1700 प्लस आपको दिखेगा आने वाले कुछ ही दिनों में। ये टाइम मैं नहीं बता सकता हूँ कि ये कब तक आ जाएगा, हो सकता है पंद्रह दिन लगे, बीस दिन लगे, एक महीना लगे, डेढ़ महीना लगे, बट इससे ज़्यादा नहीं लगेगा, ये चीज़ मैं ज़रूर कहूँगा। आज तो स्टॉक पे गजब की मोमेंटम हो सकती है। 1536 पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है और यहीं पे इस स्टॉक का 50 डे का मूविंग एवरेज है। मैं अभी जाऊंगा फिर आपको बताऊंगा, इससे पहले मैं आपको खबर दिखाना चाहूँगा इस स्टॉक की। देखिए खबर बहुत बड़ी है और खबर ये है कि इन्होंने रूट मोबाइल अपॉइंट्स, यहाँ पे देखिए चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यूरोप के लिए, और ये हैं वो पर्सन जिन्हें यहाँ पे जॉन ओवेन, ठीक है, इन्हों इनको अपॉइंट किया गया। ये बहुत अच्छी न्यूज़ है और साथ ही साथ आज इनकी रिज़ल्ट आने वाली है, इस चीज़ को भी ध्यान में रखिएगा। ये कॉपी है, ये कॉपी कल सबमिट की गई है और इस कॉपी में यही चीज़ कहा गया है कि कॉन्फ्रेंस कॉल है, अर्निंग्स यहाँ पे क्लियर की जाएगी। Route Mobile will announce the result eighteenth May, और ये डेट आज का है और ये दोनों ही एक्सचेंजेस पे मिल जाएंगे। साथ ही साथ इनका अपना जो वेबसाइट है वहाँ पे भी आपको मिल जाएगा। तो ये भी एक बहुत बड़ी खबर होगी। और देखिए इस कंपनी का अगर रिज़ल्ट अच्छा हुआ तो फिर आपको 2000 से भी ज़्यादा प्लस आपको देखने को मिलेगा। देखिए कंपनीज़ कितनी बड़ी हैं, आपको इससे अनुमान लगाना चाहिए कि international toll free numbers US, UK, Hong Kong, Singapore, इन सभी जगहों पे आप कॉल करके टोल फ्री नंबर से आप अनुमान लगाइए कि इनका कहाँ कहाँ पे पहुँच है और क्या है इस कंपनी की डिटेल्स। मैं बाद में कभी आऊँगा तब आपको इसकी डिटेल्स वाली वीडियो प्रोवाइड करवाऊँगा। देखिए क्या कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लेवल होंगे इसे ज़रा वॉच कीजिएगा। आज के लिए 1600 के आसपास में ये स्टॉक ट्रेड करता दिख सकता। अगर इस स्टॉक ने 1600 के ऊपर पे क्लोजिंग किया आज, तो इस स्टॉक पे मोमेंटम कंटिन्यू रहेगी 1700 रुपये तक, और 1700 रुपये के ऊपर जाते स्टॉक में 1900, 1900 रुपये से भी प्लस आपको यहाँ पे टारगेट सेट अचीव होता दिखेगा। बट मैं आपको पोजिशनली बता रहा हूँ ये स्टॉक 1700 रुपये तक जाएगा। अगर रिजल्ट बुरा हो गया तो फिर स्टॉक पे करेक्शन आएगा। तो कल आप इस स्टॉक पे पोजिशनली होल्ड करने वाला आ, जो डिसीजन है वो कर पाएंगे, because result है, रिजल्ट कुछ भी हो सकता। ऐसे तो IT companies जितने भी हैं सभी के रिजल्ट्स अच्छे हुए हैं, तो मुझे उम्मीद है कि इस कंपनी का भी रिजल्ट अच्छा होगा, और रिजल्ट अगर अच्छा हुआ तो फिर आप सोच लीजिए। तो पोजिशनली, और ये स्टॉक ऐसा है जिसे आप लॉन्ग टर्म के पोर्टफोलियो पे ऐड कर सकते हैं because fundamentals बहुत अच्छे हैं। लेकिन आज की बात कर रहा हूँ, इसीलिए आज की जो बात कर रहा हूँ वो मैं 50 डे के मूविंग एवरेज के पास में इस स्टॉक का स्टॉप लॉस मेंटेन करूँगा और स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा है 1535 का, 1535 का, और मोमेंटम कहाँ तक हो सकती है, 1600, 1610, इससे ज़्यादा की मोमेंटम एक्सपेक्टेड नहीं है। अगर इससे ज़्यादा हुई तो आप सोचिएगा कि बहुत अच्छी बात है, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। आपके पास है 1610 रुपये तक की अपसाइड मूवमेंट का टारगेट। 1610 रुपये के आसपास में खुल जाए तो स्टॉक को अवॉइड कर दीजिए, because आपका टारगेट्स के आसपास में खुल रहा और उसके बाद फिर से नीचे आएगा तो आप सोचिएगा कि मैं पोजीशन बना लूँगा और फिर से ऊपर जाएगा, ऐसा बहुत कम स्टॉक में होता है, ऐसा नहीं है कि नहीं होता। लेकिन अगर आप 1535 और 1535 पे ये स्टॉक है, अगर 5-10 पॉइंट ऊपर खुलता, 1545 से 1550, 1560 तक भी अगर खुलता है तो आप थोड़ा सा वेट करके इस पर पोजीशन बना सकते हैं। उस समय आपका स्टॉप लॉस क्या होगा, तो उस समय स्टॉक का स्टॉप लॉस मैं मेंटेन करूंगा। अगर मैं 1550 पे इस स्टॉक को बाई करूंगा तो कल की जो क्लोजिंग है उस क्लोजिंग से 5 से 10 पॉइंट नीचे, मतलब मैं 1530 पे स्टॉप लॉस मेंटेन करूंगा और इस स्टॉक को प्ले करूंगा और 1600 के टारगेट के लिए आज के लिए इसे अप्रोच करूंगा। 1600 के ऊपर खुले बिल्कुल मैं इसे अवॉइड करूंगा और आ, कल रिजल्ट के बाद में एक डिसीजन लूँगा। तो ये सब चीज़ें हैं। 1610 ऊपर की तरफ और 1500 नीचे के तरफ, आ, नीचे सपोर्ट। अगर मैं 1550 पे जाऊंगा तो 1530 पे मैं इसे स्टॉप लॉस मान के इस पे ट्रेड करूंगा। जो लेवल्स मैं बता रहा हूँ, जो अप्रोच मैं कर रहा हूँ, वो मैं सिर्फ और सिर्फ अपने लिए कर रहा हूँ और अपना जो एनालिसिस है वो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। आप इस एनालिसिस से संतुष्ट रहेंगे तो खुद का एक डिसीजन लेने के बाद ट्रेड कीजिएगा। ये मेरा डिस्क्लेमर है। मैं कोई भी अपने चैनल पे ना चार्ज करता हूँ और ना मेरा चैनल पे है कि आप ज्वाइन मेंबर करेंगे तभी आप मेरे वीडियोस देख पाएंगे। आपको इतना आ, इत, आप हमारे कमेंट सेक्शन पे जाके कमेंट सेक्शन को देख लें। अगर अपडेट्स अच्छी नहीं होंगी तो लोग इतने अप्रिसियल अप्रिसिएबल कमेंट नहीं करेंगे, तो इससे बिलीव हो जाएगा। इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए ट्रेड जो भी कीजिएगा खुद की एनालिसिस करने के बाद कीजिएगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.